Hello friends, welcome back to our food Bahar channel. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मटर पुलाव की रेसिपी, जो बहुत ही मज़ेदार होती है और बनने में बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो चलिए इसको बनाते हैं। यहाँ हमने लिए हैं बासमती चावल आधा किलो। इनको हमने तीन चार पानी से अच्छे से धो लिया था। इसी के साथ हमने यहाँ पर ली है ढाई सौ ग्राम मटर। इसको भी हमने अच्छे से धो लिया है। और साथ ही साथ हमने यहाँ पर लिया है और इसी के साथ हमने यहाँ पर लिया है अदरक लहसुन का पेस्ट, तीन चार तेज़पत्ता, तीन से चार कटी हुई हरी मिर्ची, एक चम्मच हमने यहाँ पर लिया है नमक। और इसी के साथ हम लेंगे दो चम्मच सौंफ धनिया। सौंफ धनिया का जो है हम बॉईल करके उसके पानी का इस्तेमाल करेंगे, इसलिए हमने यहाँ पर इसका इस्तेमाल किया है। इससे जायका भी बहुत अच्छा आता है। और इसी के साथ हमने ली है बारीक कटी हुई एक बड़ी प्याज, इसको हमने इस तरह से काट लिया है। और यहाँ हमने लिया है गरम मसाला, दालचीनी, बड़ी इलायची, लौंगे, ज़ीरा और काली मिर्च। सबसे पहले हम एक पतीली में पानी लेंगे। यहाँ हमने आधी पतीली पानी लिया है, इसमें हम डालेंगे सौंफ धनिया। सौंफ धनिया डालने के बाद इसको हम अच्छे से चलाएँगे और चलाने के बाद जो है इसको हम पकने के लिए रख देंगे दस मिनट के लिए। इसको हमें इतने अच्छे से पकाना है जब तक सौंफ धनिया का जो कलर है वो पानी में ना आ जाए। तो देखिए इसमें कितने अच्छे से बॉईल आना शुरू हो गया है। इसको हम बस पाँच मिनट और पकाएँगे। तो पाँच मिनट हो चुके हैं, इसको हम उतार देंगे चूल्हे से। अब एक कुकर लेंगे। सबसे पहले हम कुकर में डालेंगे तेल। इसको हम गरम कर लेंगे। गरम करने के बाद सबसे पहले हम इसमें डालेंगे कटी हुई प्याज और गरम मसाला। और दोनों चीज़ें इसमें डालने के बाद इसको हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। फ्राई हमें इतना करना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। ऐसी ही मज़ेदार वीडियोस को फॉलो करने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली फ्यूचर नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो इसमें हम डाल देंगे अब तेज़पत्ता। अब इन तीनों चीज़ों को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए ये गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। इसमें हम डालेंगे अब अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको हम चला देंगे। तीन से चार सेकंड के लिए इसको हम इसी तरह से चलाते रहेंगे। चलाने के बाद सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे मटर। मटर डालने के बाद इसको हम चलाएँगे। इसको हम इसी तरह से पाँच मिनट तक भूनते रहेंगे।
तो देखिए पाँच मिनट जो है वो हो चुके हैं और ये जो सौंफ धनिया का पानी है, इसको हम इसमें डाल देंगे। ये जो है डेढ़ मग पानी बिल्कुल पककर तैयार हुआ है। एक मग हमने अभी डाल दिया है, एक मग हम इसमें बाद में डालेंगे। अब इसमें हम डालेंगे नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार से ही डालें। नमक डालने के बाद इसको हम चला देंगे और इसमें जो बचा हुआ पानी है वो भी इसमें डाल देंगे हम। अब इसको अच्छे से चलाने के बाद इसको हम पकने के लिए रख देंगे जब तक इसमें बॉईल ना आ जाए। तो देखिए इसमें बॉईल जो है वो आ चुका है। इसमें हम डालेंगे अब चावल। चावल का जो एक्स्ट्रा पानी था वो हमने निकाल दिया था। चावल डालने के बाद इसको हम चलाएँगे और इसी दौरान आप इसमें नमक जो है वो चक्कर देख सकते हैं कि नमक अगर आपको कम लगता है तो इसमें थोड़ा नमक और ऐड कर सकते हैं और इसमें हम साथ ही साथ डाल देंगे कटी हुई हरी मिर्चें। और इसको चलाकर हम इसको ढककर पकने के लिए रख देंगे। सीटी हम इसमें अभी नहीं लगाएँगे। इसमें हम सीटी तब लगाएँगे जब पानी जो है वो बहुत ही कम रह जाएगा। तो इसमें हम सिर्फ़ एक सीटी लगा देंगे। तो देखिए इसका पानी काफ़ी हद तक खुश्क हो।